नमस्कार, मैं राजीव कुमार, टीजीटी Hindi, प्रायोगिक विद्यालय, क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान NCERT मैसूर से आप तमाम विद्यार्थियों और दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आज मैं कक्षा आठवीं की Hindi पाठ्य पुस्तक दुर्वा भाग तीन में संकलित एक मज़ेदार कहानी को लेकर उपस्थित हुआ हूँ। आपने कक्षा सातवीं में प्रेमचंद की कहानी गुब्बारे पर चीता पढ़ी होगी और उस कहानी में आपको सर्कस से जुड़ी कई सारी जानकारियां मिली होंगी, साथ ही साथ आपको खूब हंसी भी आई होंगी। याद है ना, आज की कहानी भी कुछ ऐसी ही मज़ेदार है। कहानी का शीर्षक है नाटक में नाटक। शीर्षक से ही आपको पता लग गया होगा कि यह कहानी कितनी मज़ेदार और प्यारी होगी। इस कहानी के कहानीकार हैं मंगल सक्सेना। मंगल सक्सेना कहानीकार के साथ साथ नाट्यकर्मी, कवि और पत्रकार के रूप में भी जाने जाते हैं। नाट्यकर्मी मंगल सक्सेना जी राजस्थान साहित्य अकादमी के सचिव और राजस्थान संगीत अकादमी के अध्यक्ष भी रहे हैं। उनकी रचनाओं की बात करें तो उन्होंने करीब 24 नाटक निर्देशित किए और इतने ही नाटक उन्होंने लिखे भी। उन्होंने दो प्रसिद्ध बाल नाटक चंदा मामा और आदत सुधार दवाखाना भी लिखा। उन्होंने मैं तुम्हारा स्वर और कपट का सीना फाड़ो नामक दो कविता संग्रह भी लिखा है, जो काफी लोकप्रिय रहा है। नाट्य अकादमी द्वारा उन्हें अकादमी अवार्ड और साहित्य श्री निधि सम्मान से भी सम्मानित किया गया है।
आज के इस कार्यक्रम के अंत में विद्यार्थी कहानी वाचन की आदर्श शैली से अवगत होंगे। कहानी को समझकर अपनी भाषा या बोली में प्रस्तुत करने में सक्षम होंगे। कहानी में आए कठिन शब्दों के अर्थ और वाक्य प्रयोग को जान सकेंगे। कहानी की महत्ता को समझ सकेंगे और नाटक से जुड़े तत्वों से अवगत हो सकेंगे तथा विराम चिन्हों के प्रयोग को भी समझ सकेंगे। तो आइए शुरू करते हैं कहानी का आदर्श वाचन। कहानी का शीर्षक है नाटक में नाटक। राकेश का मन तो कह रहा था कि बिना पूरी तैयारी के नाटक नहीं खेलना चाहिए और जब नाटक में अभिनय करने वाले कलाकार भी नए हों, मंच पर आकर डर जाते हों, घबरा जाते हों और कुछ कुछ बुद्धू भी हों, तब तो अधूरी तैयारी से खेलना ही नहीं चाहिए। उसके साथी मोहन, सोहन और श्याम ऐसे ही थे। राकेश को उनके अभिनय पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं था। वह स्वयं अभिनय इसलिए नहीं कर रहा था कि फुटबॉल खेलते हुए वह अचानक गिर पड़ा था और उसके हाथ में चोट लग गई थी और हाथ को एक पट्टी में लपेटकर गर्दन के सहारे लटकाए रखना पड़ता था। नाटक खेलना बहुत आवश्यक था। मोहल्ले की इज्जत का सवाल था। मोहल्ले के बच्चों ने मिलजुल कर फालतू पड़े एक छोटे से सार्वजनिक मैदान में दूब व फूल पौधे लगाए थे। वहीं एक मंच भी बना लिया था। राकेश की योग्यता पर सबको बहुत विश्वास भी था। समय था केवल एक सप्ताह का। सात दिन ऐसे निकल गए कि पता भी नहीं लगा। मोहन, सोहन और श्याम यूँ तो अच्छी तरह अभिनय करने लगे थे, पर राकेश को उनके बुद्धूपन से डर था। हर एक अपने को दूसरे से अधिक समझदार मानता था, इसलिए यह भूल जाता था कि वह कहाँ क्या कर रहा है। बस कहने से मतलब। दूसरे चाहे उनकी मूर्खतापूर्ण बातों पर हंस रहे हों, मगर वे पागलों की तरह आपस में ही उलझने लगते थे।
राकेश ने पूर्वाभ्यास के सात दिनों में उन्हें बहुत अच्छी तरह समझाया था। निर्देशन उसने इतना अच्छा किया था कि छोटी से छोटी और साधारण से साधारण बात भी समझ में आ जाए। खैर, प्रदर्शन का दिन और समय भी आ गया। राकेश साज सज्जा कक्ष में खड़ा सबको खास खास हिदायतें फिर से दे रहा था। मोहन बोला, मेरा तो दिल बहुत जोरों से धड़क रहा है। मेरा भी, सोहन ने सीने पर हाथ रखकर कहा। तुम लोग पानी पियो और मन को साहसी बनाओ, राकेश ने फिर हिम्मत बढ़ाई। जैसे तैसे अभी तक तो ठीक ठाक हो गया। अभिनेता मंच पर आ गए। पर्दा उठा। मोहन बना था चित्रकार और सोहन बना था उर्दू का शायर। नाटक में दोनों दोस्त होते हैं। चित्रकार कहता है, उसकी कला महान। शायर कहता है, उसकी कला महान। श्याम बनता है संगीतकार। वह उनसे मुलाकात करने उस स्थान पर आता है जहाँ वे यह बहस कर रहे हैं। बजाय इसके कि वह नए नए मित्रों से मधुर बातें करे। बड़े छोटे के इस विवाद में उलझ जाता है। वह कहता है, संगीतकार की कला महान। अभी तक अभिनय अच्छी तरह चल रहा था। सबको अपना अपना पार्ट याद आ रहा था। सब ठीक ठीक अभिनय करते चले जा रहे थे। अचानक श्याम पाठ भूल गया। पर्दे की आड़ में राकेश स्वयं पूरा नाटक लिए खड़ा था। वह हर एक संवाद का पहला शब्द बोल रहा था, ताकि कलाकारों को संवाद याद आते रहें। मगर श्याम घबरा गया, वह सहसा चुप हो गया। उसके चुप होने से चित्रकार और शायर महोदय भी चुप हो गए। होना यह चाहिए था कि दोनों कोई बात मन की ही बनाकर बात आगे बढ़ा देते, पर वे घबराकर राकेश की तरफ़ देखने लगे।
संगीतकार महोदय भी पलटकर राकेश की ओर देखने लगे। राकेश बार बार संगीतकार जी का संवाद बोल रहा था, मगर आवाज़ तेज होकर माइक से सबको ना सुनाई दे जाए, इसलिए धीरे धीरे फुसफुसाकर बोल रहा था। संगीतकार जी को वह हल्की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। तभी शायर साहब संगीतकार के कंधे पर हाथ मारकर बोले, उधर जाकर सुन लेना। संगीतकार अपना वायलिन पकड़े पकड़े राकेश की ओर खिसक आए। दर्शक ठठाकर हंस पड़े। संगीतकार जी और घबरा गए। जो कुछ सुनाई पड़ा उसे ही बिना समझे बुझे झट से बोलने लगे। संवाद था, जब संगीत की स्वर लहरी गूंजती है तो पशु पक्षी तक मुग्ध हो जाते हैं। शायर साहब, आप क्या समझते हैं संगीत को? मगर संगीतकार साहब बोल गए यूँ, जब संगीत की सहर लहरी गूंजती है तो पशु पक्षी तक मुँह की खा जाते हैं। गाजर साहब, आप क्या समझते हैं हमें? शायर साहब तपाक से बोले, तुम्हारा सर गाजर साहब हूँ मैं। दर्शक फिर ठठाकर हंस पड़े। चित्रकार महोदय ने मंच पर सूझ और अक्लमंदी दिखाने की कोशिश की। इनका मतलब है आपकी शायरी गाजर मूली है और आप गाजर साहब हैं, सो इनकी कला महान है, मगर मेरी कला इनसे भी महान है। राकेश दांत पीस रहा था। उसकी सारी मेहनत पर पानी पड़ गया था, पर इस तरह बात संभलते देखकर कुछ शांत हुआ। इस बार शायर साहब बुद्धूपना दिखा बैठे। गुस्सा होकर बोले, तूने भी गलत बोल दिया। मुझे गाजर साहब करने की बात थी क्या? और मेरी शायरी गाजर मूली है तो तेरी चित्रकला झाड़ू फेरना है, पोतना है, झक मारना है। चित्रकार महोदय ने हाथ उठाकर कहा, देख, मुँह संभाल कर बोल। दर्शक फिर बड़े ज़ोर से हंस पड़े। राकेश घबरा रहा था, गुस्सा भी आ रहा था उसे और रोना भी। सारी इज़्ज़त मिट्टी में मिल गई, पर अब क्या हो? वह बार बार दोनों हथेलियों को मसल रहा था और कोई तरकीब सोच रहा था।
इधर मंच पर तीनों में जोरों से तू तू मैं मैं हो रही थी। चित्रकार महोदय हाथ में कूची पकड़े, आँखें नचा नचा कर मटक मटक कर बोल रहे थे, अरे चमगादड़, तुझे क्या खाक शायरी करना आता है? जबरदस्ती ही तुझे यह पार्ट दे दिया, तूने सारा गड़बड़ कर दिया। मुझे चमगादड़ कहता है? अरे आलू बुखारे, शायरी तो मेरी बातों से टपकती है, तूने कभी टूथ ब्रश के अलावा कोई ब्रश उठाया भी है? यहाँ चित्रकार बना दिया तो सचमुच ही अपने को चित्रकार समझ बैठा। दर्शक हँसी से लोटपोट हुए जा रहे थे। संगीतकार महोदय कभी उन दोनों लड़ते कलाकारों की ओर हाथ नचाते, कभी दर्शकों की ओर। तभी तेजी से राकेश मंच पर पहुँच गया। सब चुप हो गए, सकपका गए। राकेश पहुँचते ही एक कुर्सी पर बैठते हुए बोला, आज मुझे अस्पताल में हाथ पर पट्टी बंधवाने में देर हो गई तो तुमने इस तरह रिहर्सल की है। जोर जोर से लड़ने लगे। अभिनय का दिन बिल्कुल पास आ गया है और हमारी तैयारी का यह हाल है। चित्रकार महोदय ने इस समय अक्लमंदी दिखाई, बोले, हम क्या करें डायरेक्टर साहब, पहले इसी ने गलती की। राकेश बात काटकर बोला, अरे तो मैंने कह नहीं दिया था कि रिहर्सल में भी यह मानकर चलो कि दर्शक सामने ही बैठे हैं, अगर गलती हो गई थी तो वहीं से दोबारा रिहर्सल शुरू कर देते, यह क्या कि लड़ने लगे, सब गड़बड़ करते हो। बात राकेश ने बहुत संभाल ली थी। पर्दे की आड़ में खड़े अन्य साथी मन ही मन राकेश की तुरंत बुद्धि की प्रशंसा कर रहे थे। दर्शक सब शांत थे, भौचक्के थे। वे सोच रहे थे यह क्या हो गया। वे तो समझ रहे थे कि नाटक बिगड़ गया, मगर यहाँ तो नाटक में ही नाटक था, उसकी रिहर्सल ही नाटक था। मानो इस नाटक में नाटक की तैयारी की कठिनाइयों और कमजोरियों को ही दिखाया गया था। राकेश कह रहा था, देखिए हमारे नाटक का नाम है बड़ा कलाकार, और बड़ा कलाकार वह है जो दूसरे की त्रुटियों को नहीं, अपनी त्रुटियों को देखे और सुधारे। आइए अब हम फिर से रिहर्सल शुरू करते हैं। तभी राकेश के इशारे पर पर्दा गिर गया। दर्शक नाटक की भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए अपने घर चले गए।
विद्यार्थियों, आपने कहानी पाठ के दौरान कुछ शब्दों पर भी गौर किया होगा, तो आइए पहले हम उन शब्दों के सामान्य अर्थ और उनके वाक्य प्रयोग पर नजर डालते हैं। पहला शब्द है अभिनय, जिसका अर्थ है अदाकारी, यानी किसी अभिनेता या अभिनेत्री द्वारा किया जाने वाला वह कार्य जिसके द्वारा किसी कथा या भाव को दर्शाया जाता है, जिसे अंग्रेजी में एक्टिंग भी कहते हैं। इसका वाक्य प्रयोग देखें। फिल्म तारे जमी पर में बच्चे का अभिनय दर्शिल सफारी ने किया है। दूसरा शब्द है निर्देशन, जिसका अर्थ है अभिनय से संबंधित तरीके को बताना, जिसे अंग्रेजी में डायरेक्शन कहते हैं। इसका वाक्य में प्रयोग देखते हैं। फिल्म बाहुबली का निर्देशन एस एस राजामौली ने किया। तीसरा शब्द है प्रदर्शन, जिसका अर्थ है दिखलाना या प्रस्तुत करना, जिसे अंग्रेजी में प्रेजेंटेशन कहते हैं। इसका वाक्य में प्रयोग देखते हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप में भारत का प्रदर्शन अच्छा रहा। चौथा शब्द है हिदायत, जिसका सामान्य अर्थ है सावधानी बरतने हेतु दिया जाने वाला निर्देश, जिसे अंग्रेजी में इंस्ट्रक्शन कहते हैं। इसका वाक्य प्रयोग देखते हैं। कोरोना से बचने के लिए मास्क पहनने की हिदायत दी गई है। पांचवा शब्द है नाहक, जिसका सामान्य अर्थ है बिना मतलब का, जिसे अंग्रेजी में पर्पसलेस कहते हैं। इसका वाक्य प्रयोग देखते हैं। हमें नाहक ही परेशान नहीं होना चाहिए। छठा शब्द है भौचक, जिसका अर्थ है चकित या दंग, जिसे अंग्रेजी में वंडर या शॉक्ड कहते हैं। इसका वाक्य प्रयोग देखते हैं। स्कूल में बच्चों की चित्रकारी देखकर शिक्षक भौचक रह गए।
सातवां शब्द है पूर्वाभ्यास, जिसका अर्थ है किसी काम को करने से पहले किया जाने वाला अभ्यास, जिसे अंग्रेजी में रिहर्सल कहते हैं। इसका वाक्य में प्रयोग देखते हैं। विद्यार्थियों ने शिक्षक दिवस पर नाटक प्रस्तुत करने से पहले खूब पूर्वाभ्यास किया। आठवां शब्द है तरकीब, जिसका अर्थ है उपाय, जिसे अंग्रेजी में आइडिया कहते हैं। इसका वाक्य में प्रयोग देखते हैं। कोरोना से बचने का एक तरकीब यह है कि हम दो गज की दूरी बनाए रखें। नौवां शब्द है सार्वजनिक, जिसका अर्थ है सबके लिए, जिसे अंग्रेजी में पब्लिक कहते हैं। इसका वाक्य में प्रयोग देखते हैं। बस स्टैंड सार्वजनिक संपत्ति होती हैं। अंतिम और दसवां शब्द है भूरी भूरी, जिसका अर्थ है बेहद अथवा बहुत ज़्यादा, जिसे अंग्रेजी में टू मच कहते हैं। इसका वाक्य में प्रयोग देखते हैं। रोहन ने डूबते हुए बच्चे को बचाया, इसलिए लोग उसकी भूरी भूरी प्रशंसा कर रहे थे। आइए अब हम कहानी की मूल बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। इस कहानी की पहली बिंदु है, यह कहानी नाटक की कठिनाइयों और कमजोरियों पर प्रकाश डालती है। किसी भी नाटक को मंच पर प्रस्तुत करने से पहले उस नाटक के पात्रों यानी अभिनेताओं के द्वारा रिहर्सल करना आवश्यक होता है। रिहर्सल के बगैर सफल नाटक का होना नामुमकिन है। संवादों को पात्रों के अनुसार क्रम से याद करना होता है। संवाद भूल जाने की स्थिति में साथी कलाकारों की यह जिम्मेदारी है कि वे अपने उस साथी की मदद करें। नाटक एक सामूहिक कला है। नाटक की सफलता सामूहिकता पर निर्भर करती है, इसलिए कोई भी कमजोरी या कमी किसी एक की नहीं, सबकी होती है। यह कहानी कलाकार की खूबी पर चर्चा करती है।
नाटक में कई पात्र होते हैं और लंबे लंबे संवाद भी। कई बार ऐसा भी होता है कि अभिनेता किसी कारणवश संवाद भूल जाता है या गलत संवाद कह देता है तो ऐसी स्थिति में साथी कलाकार अपने विवेक से स्थिति को संभाल लेता है। ऐसा कलाकार सचमुच बड़ा कलाकार होता है, क्योंकि वह सिर्फ अभिनय नहीं करता, बल्कि दूसरों के अभिनय में मदद भी करता है। यह कहानी विपरीत परिस्थिति में घबराने की बजाय धैर्य बनाए रखने के साथ तुरंत बुद्धि से काम लेने के लिए भी प्रेरित करती है। इस कहानी को पढ़ते हुए आपने देखा होगा कि नाटक के दौरान मोहन, सोहन और श्याम एक दूसरे की कमियां निकालने लगते हैं और झगड़ने लगते हैं। तब राकेश अपनी तुरंत बुद्धि से बिगड़ते नाटक को संभाल लेता है और दर्शक उनके झगड़ों को नाटक का हिस्सा समझकर नाटक का लुत्फ उठाने लगते हैं। आइए अब हम इस पाठ की कहानी कला को समझते हैं। यह कहानी नाटक के मंचन पर आधारित है, जिसे संवाद शैली में लिखा गया है। कहानीकार मंगल सक्सेना ने पात्रों को ध्यान में रखते हुए सीधी, सरल और पात्रानुकूल भाषा का प्रयोग किया है, जिससे कहानी में रोचकता आ गई है। उन्होंने नाटक से जुड़े शब्दों जैसे मंच, अभिनेता, पूर्वाभ्यास, रिहर्सल, निर्देशन, पाठ, प्रदर्शन, दर्शक, कलाकार आदि जैसे शब्दों का प्रयोग किया है, जो पाठक को अपनी ओर खींच लेता है। ऐसा लगता है मानो हम कहानी नहीं बल्कि नाटक पढ़ रहे हों। व्याकरण की बात करें तो कहानी में संवाद की अधिकता है। किसी नाटक या फिल्म में संवाद की काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। किसी फिल्म या नाटक का संवाद जब लिखा जाता है तो उसमें विराम चिन्हों को ध्यान में रखा जाता है। तो आइए देखते हैं कुछ वाक्यों को।
अरे चमगादड़, तुझे क्या खाक शायरी आती है? मुझे चमगादड़ कहता है। अरे आलू बुखारे, शायरी तो मेरी बातों से टपकती है। तूने कभी टूथ ब्रश के अलावा कोई ब्रश भी उठाया है? इन वाक्यों में आपने तरह तरह के चिन्हों पर गौर किया होगा। असल में इन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। वाक्य लिखते समय विराम यानी ठहराव को प्रकट करने के लिए इनका प्रयोग करते हैं। वाक्य लिखते समय ज़्यादातर हम अल्प विराम, पूर्ण विराम और प्रश्नवाचक चिन्हों का ही इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा विस्मयादिबोधक, उद्धरण चिन्ह, अर्धविराम, निर्देशक चिन्ह आदि समेत कुल 18 प्रकार के चिन्ह होते हैं। वाक्य लिखते समय विराम यानी ठहराव को प्रकट करने के लिए इनका प्रयोग करते हैं। इन विराम चिन्हों के प्रयोग के विषय में जानकारी हासिल कीजिए और आप चाहें तो दिए गए लिंक पर भी देख सकते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, उम्मीद करते हैं कि आपको यह कहानी काफ़ी पसंद आई होगी। हमने आपके लिए कुछ प्रश्न तैयार किए हैं जिनके उत्तर आप तलाशने की कोशिश करें। पहला प्रश्न है, विराम चिन्हों को ध्यान में रखते हुए कोरोना से संबंधित विषय पर संवाद लिखिए। दूसरा प्रश्न है, वसंत भाग दो में संकलित एकांकी पापा खो गए पढ़कर नाटक में नाटक कहानी के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। आप यह एकांकी NCERT के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और दीक्षा पोर्टल पर भी देख सकते हैं। तीसरा प्रश्न है, यदि आप राकेश की जगह होते तो क्या करते और क्यों? विद्यार्थियों, आज के कार्यक्रम में हमने सीखा कहानी वाचन की आदर्श शैली, पाठ में आए कठिन शब्दों के सामान्य अर्थ और वाक्य प्रयोग, कहानीकार और कहानी के मूल उद्देश्य से अवगत हुए तथा पाठ में प्रयुक्त विराम चिन्हों के सामान्य परिचय से भी परिचित हुए। तो आज के कार्यक्रम में इतना ही। फिर मिलेंगे नए पाठ के साथ। तब तक के लिए घर पर रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।